5 सिक्षक दिवस क्यों मनाते हैं? भारत में शिक्षक दिवस 5 सितंबर को डॉक्टर सरुपली राधा किष्णन की जैनती के उपलक्ष में मनाये जाता है वे एक परसिद विद्वान, भारत रत्म पाने वाले प्रथम उप राष्ट पती और संतंत्र भारत के दूसरे राष्ट पती थे उनका जनम 5 सितंबर 1888 को हुआ था एक शिक्षवित्व के रूप में वे एक महान शिक्षक थे जैसा कि आम कहावत है एक देश का भविशे अपने बच्चों और सिक्षकों के हाथ में होता है संरक्षक के रूप में छात्रों को भविशे के नेताओं में ढाला जा सकता है जो भारत के भाग्ये को आकार देते हैं केरियर और व्यवसाई में सफल होने के लिए वे हमारे जीवन में महत्पून भूमिका निबाते हैं वे हमें एक अच्छा इंसान, समाज का भेतर सदस्ते और देश का एक आदर्श नागरिक बनने में मदद करते हैं सिक्षक दिवस को हमारे जीवन में आने वाली चनोतियों, कठिनाईयों और विशेश भूमिका को स्विकार करने के लिए मनाये जाता है प्रत्थम सिक्षक दिवस कब मनाये गया? वर्ष 1965 में स्वरगिय डॉक्टर S. राधाक्रिशन ने कुछ परमुक छात्राओं से उन महान शिक्षक के प्रती शधांजली अरपित करने के लिए एक सभा का आयोजन किया उस सभा में डॉक्टर राधाक्रिशन ने अपने भाशन में अपनी जैनती समारो के संबन में अपना गहरा आरक्षन व्यक्त किया और इस बात पर जोड दिया कि भारत और बांगलादेश में अन्यमहान शिक्षकों को शधांजली देकर उनकी जैनती को शिक्षक दिवस के रूप में मनाया जाना चाहिए, 1967 से 5 सितंबर को आज तक शिक्षक दिवस के रूप में मनाया गया है शिक्षक दिवस का महत्व क्या है? शिक्षकों को सम्मानित किया जाता है।